डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, एक्सरसाइज 6.3 एनसीईआरटी का मैथ, ये Class 6 का है, चैप्टर 6, और इसमें मात्र दो क्वेश्चन बचा हुआ है, क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 4। मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। ये है क्वेश्चन नंबर 3 जिसमें कि फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 4 में फाइंड, इसको इसका वैल्यू निकालना है और इसके बाद ये चैप्टर बिल्कुल खत्म हो जाएगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट चैप्टर पे चलेंगे। तो आइए हम लोग इसको Solve कर लेते हैं। तो फर्स्ट में आपको क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं, मैं क्वेश्चन यहाँ पे लिख कर बना रहा हूँ। यहाँ पे ए नंबर में दिया हुआ है और इक्वल टू जीरो दिया हुआ है, तो यहाँ पे क्या भराएगा? वैसे तो नॉर्मली पता चल रहा है कि यहाँ माइनस एट है, तो यहाँ प्लस एट, प्लस तो दिया हुआ है, एट भरने से यहाँ पे जीरो आ जाएगा। लेकिन फिर भी एक नियम के अनुसार ही आपको बनाना है। अगर बड़ा नंबर रहेगा तो उस समय फिर आपको पता नहीं चलेगा, उस समय आपको प्रॉब्लम हो सकता है। इसीलिए जैसा नियम है ऐसे बनाते हैं। यहाँ पे माइनस एट है, इसको माइनस एट रख देते हैं, प्लस यहाँ पे मालूम नहीं है तो एक्स रख लेते हैं, एक्स। अब एक्स की जो वैल्यू आएगा वही यहाँ पे भरेगा, तो यहाँ पे रखते हैं जीरो, और फिर अब क्या है कि x को इक्वल टू के इधर रखते हैं और इसको उठा के इधर कर देते हैं। तो इधर कर देने से क्या होगा, पहले तो मेरे पास जीरो है और अब जो है माइनस एट हो जाएगा प्लस एट, तो x इक्वल टू क्या हो गया, x इक्वल टू हो गया एट होगा। इसका मतलब है कि यहाँ पे एट भर जाएगा, एट, इसका आंसर ये हो गया। उसके बाद बी नंबर लेते हैं, बी, तो यहाँ पे दिया हुआ है थर्टीन प्लस ब्लैंक है और यहाँ पे दिया हुआ है जीरो, तो यहाँ पे प्लस थर्टीन दिया हुआ है, यहाँ माइनस थर्टीन करेंगे तो पता ये जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे थर्टीन लिखते हैं, प्लस यहाँ एक्स रखते हैं और फिर जीरो, फिर यहाँ पे x इक्वल टू इधर हमारे पास जीरो है और थर्टीन को इधर लाते हैं तो माइनस थर्टीन हो जाता है, तो माइनस थर्टीन वही रह जाएगा, x equal to minus thirteen, और यही यहाँ पे भर जाएगा। तो यहाँ पे इस तरह से लिखा जाएगा माइनस थर्टीन, ये हो गया, ये आंसर हो गया। सी नंबर यहाँ पे ले लेते हैं, सी, इसमें दिया हुआ है twelve plus minus twelve equal to zero, zero नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे ब्लैंक दिया हुआ है, क्या होगा? तो यहाँ पे नॉर्मली पता चल रहा है प्लस माइनस ये दोनों ही माइनस हो जाएगा तो जीरो आएगा। तो यहाँ पे एक्स रख लेते हैं, ट्वेल्व प्लस माइनस माइनस हो गया और यहाँ पे ट्वेल्व हो गया, इक्वल टू इक्वल टू यहाँ पे एक्स रख लेते हैं, क्या आएगा? तो यहाँ पे twelve minus twelve equal to zero, तो जीरो इक्वल टू एक्स, मतलब एक्स इक्वल टू जीरो। तो इसको ऐसे लिखे या ऐसे लिखे, एक्स इधर सकते हैं, एक्स इक्वल टू जीरो, तो ये आंसर हो गया। तो मतलब जीरो यहाँ पे भर जाएगा, जीरो। और यहाँ डी नंबर ले लेते हैं, डी, तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, माइनस ट्वेल्व दिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, इसको माइनस फोर प्लस यहाँ पे एक्स रख लेते हैं इक्वल टू माइनस ट्वेल्व, उसके बाद ये x को इधर रखेंगे, माइनस फोर को उठा के उधर ले जाएंगे। X equal to पहले से माइनस ट्वेल्व दिया हुआ है और माइनस फोर जो है वो प्लस फोर बन जाएगा इधर जाने के बाद, इक्वल टू के इधर उधर जाने के बाद जो है साइन चेंज हो जाता है। लेकिन अ-, अगर सबको उठा के इधर ले जाएंगे और फिर इधर वाला सबको उठा के इधर ले आएंगे तो फिर बदलाव कुछ भी नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पे x equal to कितना हो जाएगा, x equal to यहाँ पे होगा ट्वेल्व में से फोर चला गया तो एट, लेकिन माइनस का चिन्ह रहेगा, ये बड़ा है माइनस एट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस एट, ये आ गया, ये आंसर होगा। थ्री नंबर का ये लास्ट क्वेश्चन है ई नंबर, और यहाँ ब्लैंक दिया हुआ है minus fifteen equal to minus ten, तो यहाँ पे रखते हैं x minus fifteen equal to minus ten, तो एक्स को इधर ही रखेंगे क्योंकि एक्स का वैल्यू निकालना है, और इक्वल टू माइनस टेन पहले से दिया हुआ है, और माइनस फिफ्टीन इधर जाएगा बनेगा प्लस फिफ्टीन, प्लस फिफ्टीन, तो माइनस प्लस माइनस हो जाएगा और चिन्ह रहेगा प्लस का क्योंकि वो बड़ा नंबर है, एक्स इक्वल टू फाइव हो जाएगा, फाइव, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे फाइव, ये हो गया और ये आंसर हो जाएगा, कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर बचा हुआ है और इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है, तो हम लोग इसको कंप्लीट कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर जिसमें फाइंड करने के लिए कहा गया है, इसका वैल्यू निकालने के लिए कहा गया है, तो दो क्वेश्चन मैंने लिख के रखा है ए बी, तो यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले इसको सेवन लिखेंगे, माइनस सेवन, और इसको माइनस एट, फिर यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस ट्वेंटी फाइव, ये हो गया। अब इसमें जो माइनस माइनस है उसको ऐड कर देंगे तो सेवन एट फिफ्टीन हो जाएगा, तो minus fifteen plus twenty five, minus plus minus हो जाएगा और साइन रहेगा प्लस का क्योंकि ये नंबर बड़ा है, तो कितना हो गया ट्वेंटी फाइव में से फिफ्टीन चला गया तो टेन बच गया, तो ये टेन ही इसका आंसर हो जाएगा, ये हो गया। बी नंबर में यहाँ पे दिया हुआ है माइनस थर्टीन, तो माइनस थर्टीन और यहाँ पे plus thirty two minus eight minus one, ये है। तो जितने भी माइनस नंबर है उसको एक साथ ऐड कर लेंगे, तो यहाँ नाइन हो गया और यहाँ थर्टीन हो गया, तो थर्टीन और टेन कितना हो गया ट्वेंटी थ्री, उसमें से वन माइनस कर दिया तो ट्वेंटी टू हो गया, twenty two minus twenty two plus thirty two, तो यहाँ पे माइनस प्लस माइनस होगा और साइन होगा प्लस का क्योंकि ये नंबर बड़ा है, तो यहाँ पे थर्टी टू में से ट्वेंटी टू तो टेन, इसका भी आंसर टेन हो गया, ये आंसर हो गया। और सी नंबर में क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, यहाँ दिया हुआ है माइनस सेवन, ये दिया हुआ है, इसको यहाँ पे Solve करते हैं, सबसे पहले माइनस सेवन हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस हो गया तो माइनस एट हो जाएगा, और प्लस माइनस फिर माइनस हो गया तो माइनस हो जाएगा, माइनस नाइन्टी, सारे के सारे माइनस हैं, तो इसका आंसर माइनस में ही आएगा। तो इसका जो है हम लोग पहले ऐड कर लेते हैं, कितना हो गया, ये हो गया फिफ्टीन हो गया और नाइन्टी हो गया, तो इसको टेन दिए तो हंड्रेड हो गया और फाइव इक्वल टू हो जाएगा। तो यहाँ पे एक स्टेप और लेते हैं, तो यहाँ पे माइनस फिफ्टीन हो गया और यहाँ पे माइनस नाइन्टी इक्वल टू हो जाएगा, हंड्रेड हो गया और फाइव, वन हंड्रेड फाइव हो गया, तो माइनस वन हंड्रेड फाइव होगा, माइनस वन हंड्रेड फाइव, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। और डी नंबर लास्ट जो दिया हुआ है यहाँ पे ले लेते हैं इसको, तो यहाँ दिया हुआ है फिफ्टी माइनस टू ब्रैकेट के अंदर, तो यहाँ पे फिफ्टी प्लस है, इसको प्लस ही रखेंगे, फिर प्लस हो जाएगा, ये माइनस प्लस मल्टीप्लाई होगा, ब्रैकेट जब खुलेगा तो, तो प्लस फोर्टी हो गया और ये माइनस माइनस फिर प्लस ये भी हो जाएगा, तो प्लस टू। अब यहाँ पे कितना हो गया, नाइन्टी हो गया, फिफ्टी प्लस फोर्टी, यहाँ सब प्लस ही प्लस है, तो नाइन्टी प्लस टू, तो नाइन्टी टू, ये हो गया कंप्लीट, ये इसका आंसर हो गया। तो यहाँ पे एक्सरसाइज 6.3 और इसी के साथ एक्सरसाइज चैप्टर, चैप्टर 6 जो है पूरी तरह कंप्लीट हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए अभी कई सारे चैप्टर्स बाकी हैं, हमारे साथ बने रहिए और एक्सरसाइज नेक्स्ट चैप्टर को हम लोग Solve करने के लिए नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।